Hello students, Python GUI programming सीखने की इस वीडियो सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज की इस वीडियो सीरीज में हम सीखेंगे पाइथन जीयूआई प्रोग्रामिंग के थ्रू अपनी पहली जीयूआई विंडो क्रिएट करना। तो चलिए स्टूडेंट्स, पाइथन सीखने की इस जर्नी को आगे बढ़ाते हुए एक पाइथन प्रोग्राम बनाते हैं जिसके रन करने पर एक जीयूआई विंडो क्रिएट होनी चाहिए। तो चलिए इसका पाइथन प्रोग्राम देखते हैं। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स मैंने पाइथन प्रोग्राम ओपन कर लिया है और उस पाइथन प्रोग्राम के रन करने पर एक जीयूआई विंडो क्रिएट हो जानी चाहिए। और देखिए क्या हुआ, जैसे ये प्रोग्राम रन किया है यहाँ पर एक जीयूआई विंडो क्रिएट हो गई है। तो चलिए इस प्रोग्राम का लॉजिक समझते हैं, इस प्रोग्राम को समझते हैं। तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं, जैसे हमने इस पाइथन प्रोग्राम को रन कराया तो ये हमारी विंडो क्रिएट हो गई है। और उस विंडो में हमने यहाँ पर टाइटल दिया हुआ है माय फर्स्ट विंडो, और उस विंडो की कुछ विड्थ और कुछ हाइट है। तो चलिए समझते हैं हमने कैसे इस पाइथन प्रोग्राम के थ्रू ये विंडो क्रिएट की है। तो इस प्रोग्राम में सबसे पहले हम टिकिंटर पैकेज से टीके क्लास को इंपोर्ट कर रहे हैं। यहाँ पे टिकिंटर हमारे पैकेज का नाम है जिसके अंदर टीके नाम की क्लास है। टिकिंटर पैकेज हमें क्लासेस फंक्शंस प्रोवाइड करता है जीयूआई विंडो क्रिएट करने के लिए, और टिकिंटर यहाँ पर स्टैंड करता है टूलकिट इंटरफेस के लिए, और टीके हमारी वो क्लास है जो हमारे विंडो को रिप्रेजेंट करेगी। तो पाइथन जीयूआई प्रोग्रामिंग ने हमारी इस विंडो को रिप्रेजेंट करने के लिए टीके नाम की क्लास डिफाइन की है। तो टीके क्लास यहाँ पर पाइथन जीयूआई विंडो को रिप्रेजेंट कर रही है। तो स्टूडेंट्स जो भी हमें पाइथन जीयूआई विंडो के अंदर चाहिए, जैसे हमारी विंडो का टाइटल क्या होगा, हमारी विंडो की विड्थ हाइट क्या होगी, तो वो हम टीके क्लास की ऑब्जेक्ट के अंदर मेंशन करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमें टीके क्लास की ऑब्जेक्ट बनानी होगी। तो देखिए यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, इस स्टेटमेंट में डब्ल्यू रेफरेंस का नाम है और यहाँ टीके क्लास की ऑब्जेक्ट बनेगी। तो डब्ल्यू हमारा रेफरेंस वेरिएबल हो जाएगा, टीके क्लास की ऑब्जेक्ट बनेगी, ये टीके ऑब्जेक्ट होगी और ये ऑब्जेक्ट यूज होगी विंडो से रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन स्टोर करने के लिए, जिसका रेफरेंस अभी डब्ल्यू के अंदर है। तो इसके बाद हमें अपनी विंडो का टाइटल बताना है, जिसके लिए टीके क्लास के अंदर एक मेथड है टाइटल। तो यहां हम टीके क्लास का टाइटल मेथड यूज कर रहे हैं जो हमारी विंडो ऑब्जेक्ट में टाइटल ऐड करेगा। और यहां पर हमने टाइटल क्या दिया है, माय फर्स्ट विंडो, जो हम कुछ और भी दे सकते हैं। तो हमारी यहां पर टाइटल इंफॉर्मेशन ऐड हो गई। तो यहां पर हमारी विंडो के अंदर टाइटल आ चुका है। इसके बाद हमें अपनी विंडो की विड्थ और हाइट मेंशन करनी है कि हमें इसकी विंडो की क्या विड्थ रखनी है और हमें क्या हाइट रखनी है। तो इसके लिए टी के क्लास में एक ज्योमेट्री मेथड डिफाइंड है जिसके अंदर हम विड्थ और हाइट बताएंगे। तो यहां पर हम टी के क्लास का ज्योमेट्री मेथड यूज कर रहे हैं जिसमें आप क्रॉस के जो लेफ्ट में लिखोगे वो विंडो की विड्थ मानी जाएगी और जो क्रॉस के राइट में लिखेंगे वो विंडो की हाइट होगी। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं हमारी विंडो की विड्थ रहेगी 400 और हाइट रहेगी 250। तो यहां पर ये ज्योमेट्री मेथड डायमेंशन की इंफॉर्मेशन ऐड कर देगा हमारी टी के ऑब्जेक्ट में। तो यहां पर 400 ये विड्थ हो गई है और 250 यहां पर हाइट हो गई है। ये 400 और 250 यहां पर पिक्सल हैं, जिसके लिए हमें पीएक्स वगैरह लिखने की जरूरत नहीं है। ऑटोमेटिकली 400 को वो 400 पिक्सल कंसीडर करेगा और 250 को 250 पिक्सल विड्थ मेजर करेगा। तो यहाँ पे पिक्सल में क्यों कंसीडर कर रहा है? बिकॉज कंप्यूटर स्क्रीन को मेजर किया जाता है पिक्सल्स की फॉर्म में। और इस प्रोग्राम की सबसे लास्ट स्टेटमेंट में हम टीके क्लास के मेन लूप मेथड को यूज कर रहे हैं। और इस मेन लूप मेथड का यूज है कि ये विंडो को एक्टिव रखेगा, ओपन रखेगा जब तक यूजर विंडो को खुद से क्लोज नहीं करेगा। तो जब यूजर इस क्रॉस बटन पर क्लिक करेगा तो ये विंडो डिस्ट्रॉय होगी, अपने आप ये विंडो डिस्ट्रॉय नहीं होगी। अगर तो हम मेन लूप मेथड को यहां पर यूज नहीं करते हैं तो विंडो बन के ऑटोमेटिकली डिस्ट्रॉय हो जाएगी और यूजर इस विंडो को यूज ही नहीं कर पाएगा। तो मेन लूप मेथड क्या कर रहा है, विंडो को ओपन रखेगा और जब यूजर खुद से इस क्रॉस बटन पर क्लिक करेगा तो हमारी विंडो डिस्ट्रॉय होगी। तो स्टूडेंट्स यहां पर हमने देखा पाइथन प्रोग्राम जिसके रन करने पर एक जीयूआई विंडो क्रिएट हो रही है। तो देखिए जैसे ही मैं इस प्रोग्राम को रन करा रहा हूं तो यहां पर हमारा विंडो क्रिएट हो जा रही है जिसमें टाइटल माय फर्स्ट विंडो आया है क्योंकि हमने टाइटल में मेंशन किया है माय फर्स्ट विंडो, और यहाँ पर हमने विड्थ 400, इसलिए हमारी विड्थ 400 आ रही है और ये अपना 250 यहाँ पर हमारी विंडो की हाइट हो गई। तो यहाँ पर विंडो की डायमेंशन बताते वक्त आपको स्मॉल एक्स यूज करना है। अगर आप स्मॉल एक्स की जगह कैपिटल एक्स यूज कर देंगे तो ये रन टाइम एरर हो जाएगा और run time error bad geometry specifier है क्योंकि यहाँ पर ज्योमेट्री स्पेसिफाई करने वाली स्ट्रिंग केस सेंसिटिव है। तो इन्होंने स्मॉल एक्स के लिए क्या है, स्मॉल एक्स के अलावा कोई भी वैल्यू अगर हम यूज करेंगे, स्मॉल एक्स के अलावा कैपिटल एक्स या एस्ट्रिक, तो वो रन टाइम एरर होगा। और इवन अगर हम यहाँ पर स्पेस दे देते हैं तो भी ये रन टाइम एरर हो जाएगा। मैं स्मॉल एक्स दे रहा हूं बट मैंने स्पेस लगा दिया, that will also be a run time error. तो हमें जो डायमेंशन बतानी है स्ट्रिंग की फॉर्म में बतानी है, विदाउट स्पेस बतानी है, और डायमेंशन में विड्थ किसको माना जाएगा? जो स्मॉल एक्स के लेफ्ट में लिखोगे और जो स्मॉल एक्स के राइट में लिखोगे वो हाइट माना जाएगा और इसमें बीच में स्पेस नहीं होना चाहिए। अगर हम सारी चीजें सही से बताते हैं तो हमारा प्रोग्राम रन करेगा और हमारी यहाँ पर जीयूआई विंडो क्रिएट हो जाएगी। अभी मैं क्या करता हूं कि मैं ये मेन लूप मेथड को कमेंट कर देता हूं और इस प्रोग्राम को हम आईडीई के बाहर जाके रन कराते हैं। तो आईडीई के बाहर प्रोग्राम को रन कराने के लिए पहले आपको प्रोग्राम की लोकेशन पे पहुंचना होगा, फिर आप टाइप करेंगे सीएमडी और फिर प्रोग्राम को रन कराने के लिए आप लिखेंगे पाइथन स्पेस फाइल का नाम जो यहाँ पर विंडो डॉट पी वाई है और एंटर की। तो विंडो बन के डिस्ट्रॉय हो गई है और हम देख भी नहीं पाए हैं क्योंकि हमने मेन लूप मेथड को यूज नहीं किया है। और यहीं अगर हम मेन लूप मेथड को अनकमेंट कर देते हैं तो मेन लूप मेथड यहाँ पर यूज होगा और प्रोग्राम को दोबारा से जाके रन कराते हैं, जिसके लिए पहले आपको प्रोग्राम की लोकेशन पे पहुंचना होगा, फिर टाइप करेंगे सीएमडी और फिर कमांड लिखेंगे पाइथन। पाइथन यहाँ इंटरप्रेटर का नाम है, तो अगर हम सीएमडी से पाइथन प्रोग्राम को रन कराते हैं तो उसकी कमांड होती है इंटरप्रेटर का नाम जो यहाँ पर पाइथन है, स्पेस फाइल का नाम जो यहाँ पर विंडो डॉट पी वाई है। अब ये विंडो बनी और ये विंडो एक्टिव रहेगी और ये विंडो तब तक डिस्ट्रॉय नहीं होगी जब तक हम इस क्रॉस बटन पर क्लिक नहीं करेंगे। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने सीखा पाइथन प्रोग्राम के थ्रू अपनी पहली जीयूआई विंडो क्रिएट करना। तो आई होप स्टूडेंट्स आप लोगों ने इस वीडियो से कुछ सीखा। तो मिलेंगे स्टूडेंट्स किसी और वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then bye bye, take care of yourself.